हाँ बच्चों देखो डाउट क्लास 2। तो बच्चों इसमें हम लोगों को क्या करना है, आज मैंने आप बताया था कि मंडे, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, इन तीनों डेज में से किसी एक दिन आपका टेस्ट होएगा। अच्छा, और जो हम बच्चों टेस्ट लेंगे वो सेकंड चैप्टर से होएगा आपका मैथ्स का, पॉलिनोमियल से, ठीक है, पॉलिनोमियल्स, ठीक है बच्चों। अच्छा, आप एक बात ध्यान से सुनना कि ये पॉलिनोमियल्स के जो डाउट लिए जा रहे हैं, मैं आपको ये बता दूं, मैं डाउट वो वाले ले रहा हूं बच्चों आपसे जो मैंने आप लोगों को क्वेश्चन अभी तक नहीं कराए हैं, ठीक है। मैं जो क्वेश्चन आपको नहीं करवा चुका हूं उन क्वेश्चनों को मैं यहाँ पे कवर करूंगा। लेकिन बच्चों आप लोगों ने कुछ ऐसे डाउट मेरे को भेजे हैं जिसमें मैं वो क्वेश्चन पहले से ही करवा चुका हूं, तो बच्चों उसको दोबारा करा के कोई फायदा नहीं है, आप उसे री यानी दोबारा उसको देखिए, उसे रीवॉच कीजिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो वीडियो पहले से अवेलेबल है, तो उसको आप चाहे दो बार देखो, दस बार देखो, बीस बार देखो, अभी मैं दोबारा भी करा दूंगा तब भी वही सेम चीज कराने वाला हूं। तो जो क्वेश्चंस मैं करवा चुका हूं वो अपनी पीछे की वीडियो से आप भाई दोबारा देखिए। जो क्वेश्चन मैंने नहीं करवाए हैं, जो क्वेश्चन मैंने नहीं करवाए हैं मैं उनको करवाऊंगा। अच्छा, अब बात आती है कुछ बच्चों को ग्राफ में प्रॉब्लम है, तो ध्यान से देखना। चलो मैं ग्राफ वाली बात एक बार फिर से डिस्कस कर लेता हूं। एक बात ध्यान से देखना, एक चीज देखो भाई, मैंने क्या बताया था कि एफ ऑफ एक्स का मतलब होता है वाई, यही बताया था मैंने, ठीक है, कि एफ ऑफ एक्स जो है वो वाई को रिप्रेजेंट करता है, जबकि एफ ऑफ वाई जो है वो एक्स को रिप्रेजेंट करता है। तो कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए मैंने आपके सामने चार ग्राफ बनाए, अभी चार पांच ग्राफ बनाता हूं मैं आपके सामने, ठीक है भाई। ये एक ग्राफ बनाया, ये एक ग्राफ बनाया, ये टच हो रहा है, ठीक है, इससे टच हो रहा है एक बार, ठीक है, ये हो गया। एक ग्राफ में ये बना देता हूं, ठीक है, क्या ऐसे, और एक ग्राफ में ये बना देता हूं, क्या भाई, ये बना दिया। अच्छा, अब फंक्शन पूछा गया गया है, इसमें आपसे एफ ऑफ एक्स पूछा गया है, इसमें आपसे एफ ऑफ एक्स पूछा गया है, इसमें आपसे एफ ऑफ वाई पूछा गया है, और इसमें आपसे एफ ऑफ वाई पूछा गया है। तो बच्चों मैंने आपको क्या समझाया कि जब आप एफ ऑफ एक्स देखोगे, जब आप एफ ऑफ एक्स देखोगे तो इसका मतलब ये है कि वो एक्स को कितने पे काट रहा है, एक्स को कितने पर काट रहा है। मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर आप लोग सभी एनसीईआरटी बुक ओपन कर गए होगे, अगर आप लोग सभी ओपन कर गए होगे, ठीक है बच्चों, तो हमने क्या देखा कि जब यहां पर एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है तो इसका मतलब ये है कि x की कितनी वैल्यू पुट करके हम इसके जीरोस निकाल सकते हैं, x की कौन कौन सी वैल्यू पे हम इसके जीरोस निकाल सकते हैं। तो अगर f of x दिया है तो आपको ये देखना है कि x axis, आपको क्या देखना है कि एक्स एक्सिस कितनी बार कट हो रहा है। तो आपको एफ ऑफ एक्स दिया है तो आपका जीरोस कितने होंगे, आपके जीरोस कितने होंगे, आपके शून्य कितने होंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको पता है क्या देखना है, अगर एफ ऑफ एक्स दिया ना तो देखो एक्स कितनी बार कटा, तो आपका आप देख रहे होगे एक्स एक बार कटा, दो बार कटा, तीन बार कटा, चार बार कटा, तो इसका मतलब यहाँ पे चार जीरोस होंगे। यहाँ भी एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है तो यहाँ पे भी हम किसको देखेंगे, एक्स एक्सिस को, कितनी बार कट रहा है, एक बार कट रहा है, तो एक जीरोस होंगे। हाँ भाई यहाँ एफ ऑफ वाई दिख रहा है, तो एफ ऑफ वाई का मतलब क्या हुआ कि हम किसको भाई, हम एफ ऑफ वाई का मतलब क्या हुआ कि हम इसके वाई एक्सिस को देखेंगे कितनी बार कट रहा है, क्योंकि ये एक्स के लिए आंसर देगा। तो बस बात खत्म। हाँ जी, तो जीरो चेक करने हैं, किसको देख के, वाई को देख के। तो भाई वाई को तो एक बार भी नहीं काट रहा, तो इसका मतलब जीरो जीरोस होंगे। ठीक है, अब यहाँ की बात करते हैं, तो भाई यहाँ पे वाई को कितनी बार काट रहा है, एक बार काट रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई यहाँ पे जो जीरोस होंगे वो कितने जीरोस होंगे, एक जीरोस होंगे। तो बच्चों आपको एक्सिस देखना है, जिस हिसाब का एक्सिस होगा उतने ही इसके क्या होंगे, जीरोस होंगे। तो यही मुझे ग्राफ में पढ़ाना था और ये कर लो। ठीक है, अब एक दो क्वेश्चन और करा देता हूं मैं, ठीक है, जो मैंने नहीं करवाए हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन बस मैं इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि आप लोगों का डाउट है इसमें और पेपर में आज तक नहीं आया है। लेकिन देखो भाई हम रिस्क नहीं ले सकते, हो सकता है भाई इन फ्यूचर कुछ उनका मूड सनक जाए और तगड़े क्वेश्चन डाल दें। ठीक है, तो मैं करा देता हूं। ठीक है बच्चों, और आपने जो क्वेश्चन भेजे ना उसमें से देखो मोस्टली क्वेश्चन आपने वही क्वेश्चन मेरे को भेज दिए हैं जो मैं आपको पीछे क्लासेस में करवा चुका हूं। तो मेरे प्यारे बच्चों पता है इसके लिए एक ही चीज की दस वीडियो बना के कोई फायदा नहीं है। ठीक, आप इस बात को समझिए। ठीक, जो बिल्कुल ही जेन्युइनली आपको नहीं समझ में आ रहा है उसके लिए तो मैं बिल्कुल आपके लिए आगे आगे आके खड़ा हूं। ठीक है, तो आप उसके लिए तो बेफिक्र रहिए। ठीक है, और जो क्वेश्चन मैंने नहीं करवाए हैं वो करेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, बाकी देखिए अभी देखो मैं एक क्वेश्चन देखता हूं। ठीक है, एक हम्म ये क्वेश्चन करते हैं, चलो। हम्म एक क्वेश्चन करवाता हूं। देखो क्या बोला इसने, इसने क्वेश्चन भेजा है भाई, ये आशीष नाम का लगा है, इसको डिवाइड में बहुत प्रॉब्लम है यार। क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा हुआ है एल्गोरिथम से डिवाइड करो, तो कर दो यार, डिवाइड करने में क्या प्रॉब्लम है। फोर में भी डिवाइड करना है, फाइव एक क्वेश्चन है। हाँ भाई, पहले इसका ना क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, वो कह रहा है कि आपके पास ना भाई ये एक पॉलिनोमियल है, आपके पास ये एक पॉलिनोमियल है, ये डाउट तो ऑलमोस्ट सबका ही होगा। ठीक है, कह रहा है ये पॉलिनोमियल है, कह रहा है अल्फा और बीटा इसके अगर जीरोस हैं, इसके जीरोस क्या हैं, अल्फा और बीटा है। ठीक है, तो बताइए कि alpha square upon beta square plus alpha वो beta square upon alpha square की वैल्यू क्या होगी। अरे यार नकली सा क्वेश्चन है यार ये।
सुनो, पहली बात आपको एक बात पता ही है, सम ऑफ जीरोस निकालोगे, क्या होता है sum of zeros? Alpha plus beta किसके बराबर होता है? माइनस बी अपॉन ए। आ गया। अच्छा, अब आता है product of zeros. Product of zeros क्या होता है? अल्फा बीटा, और अल्फा बीटा किसके बराबर होता है? सी अपॉन में ए। भाई मिल गया तुम्हें दोनों। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, आपने ए की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर पढ़ी है कभी? हम्म, नहीं पढ़ा। चलो फॉर्मूला बनाना सिखाता हूं मैं आपको, ठीक है? फॉर्मूला बनाना सिखा रहा हूं, ध्यान से देखना। क्या मैं इसको ए स्क्वायर का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का स्क्वायर लिख सकता हूं कि नहीं? जल्दी बताओ। क्यों? क्योंकि टू टू जब फोर होता है। अच्छा, अब देखना, अब बच्चों आपने A square plus B square का फॉर्मूला क्या पढ़ा है, जल्दी बताओ मुझे। ए प्लस बी का whole square minus two A B, यही है ना? तो बच्चों अब एक काम करो, इस पूरे ए स्क्वायर को ए मान के चलो, तो क्या बनेगा? ए प्लस बी का स्क्वायर माइनस क्या भाई, two A square B square. कैसे पता किया बच्चों मैंने? ध्यान से देखना, इस ए स्क्वायर को ना आप सिर्फ ए की नजर से देखो और इस बी स्क्वायर को ना आप सिर्फ बी की नजर से देखो, तो देखो ए प्लस बी का whole square minus two A B, बिल्कुल वैसे ही फॉर्मूला लग रहा है। अच्छा, अब अंदर ही अंदर देखो एक चक्कर और पड़ेगा, इसको इसमें दोबारा फॉर्मूला लगा दो, कौन सा वाला? ये वाला। तो देखो ये क्या बनेगा, ए प्लस बी का whole square minus two A B और इसके ऊपर क्या आ जाएगा, स्क्वायर, ये two A square B square, ठीक है। तो इस तरीके से ए की पावर फोर प्लस बी की पावर फोर का फॉर्मूला ये बन गया, ठीक। तो अब जरा देखना, now alpha square plus beta square plus beta square upon alpha square, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे अल्फा की फोर, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे बीटा की फोर, अपॉन में अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर, ठीक है। अब देखो अल्फा की फोर बीटा की फोर देखने में बिल्कुल इसी की तरह लग रहा है, हाँ कि ना? लगा दो फॉर्मूला, क्या लगेगा फॉर्मूला? अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta का whole square minus two alpha beta का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसका A square B square common ले लूं स्क्वायर, तो क्या ये दिखने में ऐसा नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। अब नीचे अल्फा का अल्फा बीटा का होल स्क्वायर, इसको भी लिख दूं ऐसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए अब क्या करेंगे, वैल्यू पुट करो, अल्फा प्लस बीटा की value minus B upon A का स्क्वायर, ठीक है, माइनस, हाँ भाई, माइनस टू अल्फा बीटा, तो टू अल्फा बीटा की वैल्यू सी अपॉन ए, और इस पूरे का क्या है, whole square, minus two C upon में ए, क्योंकि अल्फा अल्फा बीटा की वैल्यू है सी अपॉन ए, तो सी अपॉन ए का स्क्वायर अपॉन अल्फा बीटा का स्क्वायर मतलब सी अपॉन ए का स्क्वायर। चलो खोलो इसको, बी का स्क्वायर बी स्क्वायर ए का square A square minus two C A का square minus two C square upon A का स्क्वायर, ठीक है, और ये आ जाएगा सी का स्क्वायर अपॉन ए का स्क्वायर, ठीक है जी।
ठीक। अच्छा, फॉर्मूला तो नोट कर लिया ना, ये फॉर्मूला मैं दोबारा लिख दूंगा मैं, टेंशन मत लेना, ठीक है। इसी फॉर्मूले दोबारा लिख लूंगा या उतार लेना आप, ठीक है, शुरुआत में ही उतार लेना क्वेश्चन से पहले ही, ठीक। अब देखो, अब इसको सॉल्व करते हैं, कैसे होएगा। हाँ जी, ए स्क्वायर ए, एलसीएम क्या आएगा, बड़ी पावर, पहले ही सिखा चुका हूँ। ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, बचा बी स्क्वायर माइनस ए से ए से ए कट गया, टू ए सी, ये आपको पता ही है कैसे आया, ठीक है, ये सारी बातें हम पहले सीख चुके हैं, ठीक है। ये बचा क्या, ये बचा क्या, C square upon A square, ठीक। अब देखो अब क्या करेंगे हम, हाँ जी, अब क्या करेंगे, अब खोलो इसको, इसको खोलोगे तो क्या बनेगा, B square minus two A C का whole square upon A square का खोलोगे तो भाई क्या बनेगा, ए की power four minus two C square upon A square, ठीक है, ठीक, upon C square upon A square. अब क्या करना है, नीचे से ए की पावर फोर कॉमन, तो भाई ए फोर से ए फोर कटा, बचा क्या, B square minus two A C का whole square minus A square से ए फोर कटेगा तो two A square C square, सही बात है, नीचे बचा C square upon A square, पलट दो, पलट दो इसको, B square minus two A C का whole square two A square C square upon A की पावर फोर। अब देखो बटे के नीचे बटा, ये पलट जाएगा तो ए की स्क्वायर ऊपर चला जाएगा और सी की स्क्वायर नीचे, तो भाई ए की स्क्वायर से ये वाला जाएगा तो पावर बचेगा टू, ठीक है। तो क्या बच गया, बच गया भाई, इसको ओपन करेंगे अब, ये देखो ये आपको देखने में कैसा लग रहा है, ये आपको देखने में लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो करो भाई इसको, क्या बनेगा ये, बी का स्क्वायर प्लस टू ए सी का स्क्वायर माइनस टू ए की जगह पे बी स्क्वायर और बी की जगह पे टू ए सी, ठीक है, और माइनस का क्या है two A square C square upon A की स्क्वायर सी की स्क्वायर, क्या बनेगा ए स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है, ठीक है। खोलो, ओपन करो इसको, ओपन करो, बी की पावर फोर प्लस दो दूनी चार ए स्क्वायर सी स्क्वायर, और ये क्या बनेगा टू दो दूनी चार ए बी स्क्वायर सी, और ये बनेगा माइनस का two A square C square upon में ए स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है। अच्छा ये बन गया बी की पावर फोर, बी की पावर फोर प्लस, हाँ भाई चार ए सी स्क्वायर में से दो ए सी स्क्वायर गया तो कितना बचेगा two A square C square, और ये क्या बन गया माइनस का four A square four A B square C, ठीक है जी, ये बन गया अपॉन में भाई क्या बन गया A square C square, A square C square. ये आपका आंसर है, ये आपका आंसर है। और अच्छा आंसर लाना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो भाई, कॉमन ले लो, ठीक है। तो बस ये है कि यहाँ पर आप छोड़ सकते हो, ये आपका क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा, ठीक है। ये आज तक पेपर में कभी नहीं आया, बस मुझे भाई सिखाना था, आपने पूछा था तो मैंने बता दिया, ठीक है। जल्दी से नोट करो, फिर एक क्वेश्चन और कराता हूँ। हम्म और जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछा है इसने, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखो, इसको तो नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट भी देखो, सेम यही क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन सेम यही है, ठीक है, क्वेश्चन सेम यही है, ठीक है बच्चों, क्वेश्चन सेम यही है, बस एक नया फर्क है, क्या पॉलिनोमियल बदल गया है। पॉलिनोमियल देखो क्या है, पॉलिनोमियल आ गया है अब आपका x square minus p x plus q, ये आ गया आपका पॉलिनोमियल। और अब की बार ना ये नहीं दिया है कि इसकी वैल्यू निकालो, अब की बार बोला है प्रूफ करो, क्या p की पावर फोर q का स्क्वायर माइनस फोर पी का स्क्वायर q plus two. ये क्वेश्चन ये एक बार पहले भी एक बच्ची ने पूछा था, ठीक है, तो कोई बात नहीं, उस टाइम नहीं बता पाए तो अब देख लो, अब पता कर लेते हैं, ठीक है। पहले भी एक बच्ची ने कहा था कि इसे प्रूफ करके दिखाओ, सिद्ध करो। चलो ठीक है जी, पहले क्या निकालेंगे, सम ऑफ जीरोस, आपको पता ही है क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन में ए, तो माइनस तो है ही, बी की जगह पे कौन है, माइनस का पी, ए की जगह पे कौन है, वन, तो आ गया पी, अल्फा प्लस बीटा आ गया पी। अब आता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, क्या होता है, अल्फा बीटा किसके बराबर होता है, सी अपॉन ए, सी कितना है क्यू, ए कितना है वन, तो कितना आ गया क्यू, तो अल्फा बीटा कितना आ गया क्यू। चलो नाउ अब हमें इस पूरे को इसके बराबर प्रूफ करना है, ठीक है जी, कर देते हैं, क्या दिक्कत है। चलो इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे बनेगा अल्फा का फोर, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे बनेगा बीटा का फोर, नीचे को नीचे से multiply alpha square beta square, ठीक है। अच्छा alpha four plus beta four के क्या पढ़ाया मैंने, पढ़ाया अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta का whole square minus two alpha beta का होल स्क्वायर, यही पढ़ाया ना, अपॉन अल्फा बीटा का होल स्क्वायर, यही था। चलो वैल्यू पुट करते हैं भाई, ये कितना है, ये है आपका p, तो बनेगा p square minus two q, तो टू क्यू, चलो यहाँ करता हूँ यार, यहाँ करता हूँ, ये क्या है p, p का स्क्वायर, ये क्या है टू क्यू, टू क्यू, तो ये p का स्क्वायर तो p square ही रहने देता हूँ ना इसको, इतना झंझट क्यों, इसका होल स्क्वायर माइनस टू, हाँ भाई ये कितना है q, तो q का स्क्वायर अपॉन ये क्या है q, तो q का स्क्वायर। चलो भाई हाँ भाई खोलें इसको, a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो कैसे खुलेगा, p के स्क्वायर का स्क्वायर प्लस टू क्यू का स्क्वायर माइनस टू ए और ये क्या भाई b माइनस टू क्यू का स्क्वायर अपॉन क्यू स्क्वायर। हाँ जी, p का स्क्वायर फोर, ये दो दूनी चार क्यू स्क्वायर माइनस दो दूनी चार p square q minus two Q square upon में क्यू स्क्वायर। हाँ जी, p की पावर फोर, चार में से दो गया, दो क्यू की square minus four P square Q upon में क्यू स्क्वायर। ठीक है जी, एक बार इसके नीचे, एक बार इसके नीचे, एक बार इसके नीचे, सेपरेट कर लो, सबके नीचे क्या कर लो, सेपरेट कर लो। हाँ भाई, तो क्या है, ये तो ये तो ऐसा ही रहेगा, ये तो कटेगा नहीं, तो जो नहीं कटेगा उसको छोड़ दो, ठीक है, छोड़ दो। क्यू स्क्वायर से क्यू स्क्वायर कट गया, टू बचा, यहाँ पे एक क्यू से एक क्यू कटा तो बचा क्या, माइनस का four P square upon Q, और ये तो पूरा कट गया, प्लस का टू। देखना जरा, यही प्रूफ करना था क्या, देखो था कुछ, पता नहीं किस बात का डाउट था। तो डाउट कुछ नहीं होते, बस हमारे सॉल्व सॉल्व करने के कंडीशन में होते हैं। हाँ तो अभी मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी आप लर्नर हो, कोई दिक्कत नहीं है, करो, ठीक है, ठीक है। अच्छा, एक लड़की ने और भेजा था मुझे, क्या नाम था उसका, इस लड़की ने भी सेम डाउट चिपकाए हैं। भाई आप लोगों ना यार प्लीज़ ईमानदारी से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। मेरे को तो कभी कभी ऐसा लगता है कि भाई डाउट मैंने बोला, भाई फॉर्मेलिटी के लिए तो डाउट नहीं भेज रहे हो। हम्म बच्चों आपको डाउट तभी भेजने हैं जब आप पूरी तरीके से डाउट उसे भाई निकाले, फाइंड आउट करें, क्योंकि ये डाउट मैं तो चलो करा दूंगा, लेकिन अगर आप ईमानदारी से नहीं करोगे तो कैसे काम चलेगा। तो इसलिए कृपया करके सभी बच्चे मुझे डाउट प्रॉपर तरीके से भेजें ताकि मैं बता सकूं कि हाँ जी इसमें क्या है। अब जैसे इस एक बच्चे ने भेजा है what must be the subtract from the polynomial. हाँ ये क्वेश्चन करा देता हूँ, ये क्वेश्चन करा देता हूँ मैं। हम्म मिटाऊं इसे, ये तो उतार लिया होगा। हम्म ये क्वेश्चन देखो, ये अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या लिखा है बच्चे, कह रहा है कि आपके पास ना ये एक पॉलिनोमियल है बच्चों एफ एक्स, तो x की फोर प्लस टू एक्स की क्यूब माइनस तेरह एक्स की स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस इक्कीस, ठीक है, ये आपके पास एक पॉलिनोमियल है। और कह रहा है कि आपके पास एक और पॉलिनोमियल है जिससे हमें डिवाइड करना है, ये लो जी, x square minus four x plus three कह रहा है, देखो क्वेश्चन देखो पढ़ देता हूं मैं। कह रहा है what must be subtract from the polynomial of this. कह रहा है इस पॉलिनोमियल में से क्या माइनस करें क्या घटाएं, इस पॉलिनोमियल में से क्या माइनस करें क्या घटाएं कि वो पॉलिनोमियल इस पूरे से डिवाइड हो जाए, इस पूरे से डिवाइड हो जाए। ठीक है, तो मेरे हिसाब से इससे आसान क्वेश्चन इस पूरे वर्ल्ड में नहीं है। कैसे, अब देखना, एक सिंपल सा उदाहरण ले रहा हूं आपको, छोटी क्लास में लेके चलता हूं। ठीक है, अपनी एक छोटी क्लास याद करो। मान लीजिए मैंने ये ले लिया तेरह और मैंने यहाँ पे ले लिया चार। ठीक है, यानी ये नंबर है ये वाला और ये नंबर है ये वाला। तो कह रहा है इसमें से मैं क्या घटाऊं, इस तेरह में से मैं क्या घटाऊं कि इस पूरे से डिवाइड हो जाए। तो भाई मैंने देखा फोर थ्री जा फोर थ्री जा ट्वेल्व बचा वन, मतलब क्या कि अगर मैं इस वन को इस थर्टीन में से माइनस कर देता तो मेरा डेफिनेटली ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता। चलो ठीक है, चेक करते हैं। तेरह माइनस एक बराबर बारह, बारह को भाई चार से डिवाइड करके देखेंगे, हाँ भाई चार तिया बारह, हाँ भाई ये तो कट गया यार। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि अगर मैं जी एक्स से डिवाइड जी एक्स से डिवाइड कर देता हूं एफ एक्स को और जो भी रिमाइंडर आएगा उसे अगर मैं माइनस कर दूं तो मुझे बिल्कुल क्या मिल जाएगा, परफेक्ट नंबर डिविजिबल मिल जाएगा। सही बात है। तो बस मुझे कुछ नहीं करना, मुझे जी एक्स से डिवाइड करना है एफ एक्स को और जो रिमाइंडर बचेगा वही हमें क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। अब चाहे सब्ट्रैक्ट का आंसर आ जाए चाहे ऐड का आंसर आ जाए, मैं आपको ध्यान से देखो, मैं बता देता हूं, यहां पे वर्ड यूज हुआ है सब्ट्रैक्ट, ठीक है, हिंदी में यूज हुआ है घटाना। अगर इसकी जगह एडिशन भी यूज हो जाता ना, एडिशन मतलब योग करना, योग जोड़ने पर ये भी यूज हो जाता ना, तब भी हमें घबराने की जरूरत नहीं है, करना ऐसे ही है। चाहे सब्ट्रैक्ट बोले चाहे एडिशन बोले कोई फर्क नहीं है। ये मत कहना कि भैया आपने सब्ट्रैक्ट वाला तो सिखा दिया, एडिशन वाला सिखाया नहीं, एडिशन वाला भी ऐसे ही होगा। ठीक है, चलो तो क्या है, अब उसने बोला है कि भाई इसको इस इसको डिवाइड करेंगे अगर हम, और इसमें से क्या घटाएं, क्या घटाएं कि ये पूरा डिवाइड हो जाए। तो ठीक है जी, बताते हैं क्या क्या घटाएं। ठीक है, तो चलो x की पावर, सॉरी यहाँ तो स्क्वायर था, x की पावर फोर x की स्क्वायर, तो यानी x की स्क्वायर लेंगे मल्टीप्लाई x की फोर, फिर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो माइनस प्लस माइनस, हाँ जी माइनस फोर का फोर एक्स और एक्स स्क्वायर एक्स का क्यूब, फिर थ्री से करेंगे तो प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर। अब आपको पता ही है साइन तो हमें चेंज करना जन्म सिद्ध अधिकार है, कट कट कर दिया। अब ये माइनस वाली चीज प्लस में बन चुकी है तो प्लस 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 होता है छह एक्स की क्यूब, ये माइनस माइनस, क्योंकि प्लस वाली चीज माइनस में बन गई है तो माइनस माइनस प्लस, तो लेकिन साइन माइनस का ही रहेगा, तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर बारह एक्स प्लस इक्कीस। चलो अब देखो एक्स स्क्वायर है, ये हमें चाहिए, तो क्या चाहिए, एक तो छह चाहिए, एक्स का इस और x चाहिए, क्यों? क्योंकि क्यूब था यहाँ, तो इससे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एक्स का क्यूब, इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस, क्यों? क्योंकि माइनस प्लस माइनस, चार छः चौबीस एक्स स्क्वायर, फिर तीन से करेंगे छः तिया अट्ठारह एक्स, ये माइनस ये प्लस ये माइनस, कट गया भाई, ये प्लस ये माइनस तो माइनस ही होगा, चौबीस में से सोलह गया आठ एक्स स्क्वायर, ये माइनस ये माइनस तो दोनों ही माइनस, तो दो माइनस माइनस प्लस कितना तीस एक्स प्लस इक्कीस। अब किसकी जरूरत है, एक्स स्क्वायर है, आठ और चाहिए तो प्लस का आठ, मल्टीप्लाई कीजिए एट एक्स स्क्वायर माइनस आठ चौक बत्तीस एक्स, आठ तिया चौबीस, माइनस प्लस माइनस कट गया, बत्तीस में से तीस गया दो एक्स, इक्कीस में से चौबीस गया माइनस का तीन, मतलब हमारे पास क्या फालतू आया, हमारे पास दो एक्स माइनस तीन फालतू आया। तो हम लिखेंगे, हम लिखेंगे we have to subtract, subtract two x minus three from क्या भाई, from f of x, from f of x. Hindi में क्या लिखेंगे, हमें, हमें एफ ऑफ एक्स में से दो एक्स माइनस तीन को घटाना होगा, घटाना होगा। क्यों घटाना होगा? क्योंकि जब मैं टू एक्स माइनस थ्री इसमें से माइनस करूंगा ना, तो देखना ये पूरा का पूरा नंबर क्या हो जाएगा, कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा, पूर्ण विभाजित हो जाएगा। तो चाहे घटाने की बात हो, चाहे जोड़ने की बात हो, चाहे सब्ट्रैक्ट की बात हो, चाहे एडिशन की बात हो, करना आपको ऐसा ही है। अगर घटाने को बोले तो घटा दो, और बढ़ाने को बोले यानी योग करने के लिए बोले तो बढ़ा दो, करना लेकिन ऐसा ही है, ठीक है। तो अब बात समझ में आ गई, इस टाइप का ये एक अच्छा और नया क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए और देखता हूं मैं। हाँ, अब जैसे इसी का अगला क्वेश्चन ये वाला है, मैं आपके सामने लिख देता हूं। एफ ऑफ एक्स, एक्स की फोर, टू एक्स की क्यूब, टू एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स माइनस वन, ठीक है, टू एक्स की क्यूब माइनस टू एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स माइनस वन, ये एफ ऑफ एक्स है और ये जी ऑफ एक्स है, x square plus two x minus three. इसमें पता क्या पूछा है कि क्या ऐड करें, क्या योग करें, बताओ। तो क्या करना, इस वाले से इसको डिवाइड कर देना, जो भी यहां पे रिमाइंडर बचेगा उसे ऐड करना है, ठीक है बच्चों। देखो ये डाउट खत्म, और डाउट ढूंढता हूं। वैसे अब डाउट कुछ बचा नहीं, सारी चीजें तो करवा ही रखी हैं। हाँ देखो अब जैसे इस बच्ची ने भेजा है, बहुत सारा भेजा है इसने। अरे मेरे प्यारे बच्चे, मैंने ये करवा रखा है, मोस्टली तो मैंने करवा ही रखे हैं इसमें, मोस्टली क्वेश्चन तो मैंने इसमें करवा ही रखे हैं। हम्म, चलो एक क्वेश्चन और आ रहा है मेरे सामने जिसे करवा देना चाहिए, ये करवा देता हूँ। चलो मोस्टली बच्चों ने वही क्वेश्चन भेजे हैं मुझे जो मैंने करवा रखे हैं। बच्चों थोड़ा ध्यान दिया करो यार, उसी को दोबारा देख लो, क्या फर्क पड़ता है। कौन सी ऑफलाइन क्लास है, ऑनलाइन क्लास है, उस वीडियो को पचास बार देखो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ना, सौ बार देखो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ना मुझे, ठीक है। बस फर्क आपको पड़ेगा कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो अच्छे से समझो, ठीक है। जैसे देखो मैं एक क्वेश्चन करवाता हूँ, देखो जैसे ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन है मेरे सामने, कह रहा है कि आपके पास ना एक पॉलिनोमियल है, ये आपके पास एक पॉलिनोमियल है, ठीक है। अब कह रहा है कि अल्फा और बीटा इसके जीरोज हैं, कह रहा है अल्फा और बीटा इसके जीरोज हैं। यार याद करो ये क्वेश्चन मैंने करवा रखा है तुम्हें, अल्फा और बीटा इसके जीरोज हैं। तो चलो पहले तो हम एक काम करते हैं, सम ऑफ जीरोज निकालते हैं, अल्फा प्लस बीटा यही है ना इसके जीरोज, तो माइनस बी अपॉन ए होता है, तो बी की जगह पे पी है, ए की जगह पे वन है, तो माइनस का पी आ गया। फिर आता है product of zeros, alpha beta, ये हो गया सी अपॉन ए, तो सी कितना है, सी है क्यू, ए कितना है वन, तो ये आ गया क्यू। अब कह रहा है कि अगर अल्फा और बीटा इसके जीरोस हैं तो बताओ वो नया पॉलिनोमियल कौन सा होगा, वो नया पॉलिनोमियल कौन सा होगा जिसके जीरोस, जिसके जीरोस भाई अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर है और दूसरा जीरोस अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर है। ये बताओ, देखो क्या पूछा है आपसे, कह रहा उस जीरोस, वो जीरोस बताओ, वो, वो नया पॉलिनोमियल बताओ, वो न्यू पॉलिनोमियल बताओ, वो नया बहुपद बताओ जिसके जीरोस वो हैं। तो बस ठीक है, लिखेंगे यहाँ पे now the the sum of zeros of new polynomial, of new polynomial. Hindi में क्या लिखेंगे बताओ, हिंदी में क्या लिखेंगे, नए, नए बहुपद, नए बहुपद का, नौ, नए बहुपद के शून्यकों का योग, शून्यकों का योग। इस टाइप के मैंने कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आपको करवाए थे अगर याद हो। हाँ जी, तो एल भाई शून्यकों का योग हम ऐड कर रहे हैं ना, तो उन दोनों को ऐड कर दो आपस में, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और ये अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर। चलो इसको खोलने की जरूरत तो है नहीं, क्यों, क्योंकि इसकी वैल्यू है हमारे पास। तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, इसको खोलो, alpha square plus beta square minus two alpha beta, ठीक है। अब इसमें लगा दो फॉर्मूला, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, इसमें लगाओ फॉर्मूला, क्या बनेगा, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. ये तो फॉर्मूला रहा इसका, और ये भी चीज तो पहले से ही है, तो ये रहेगा यहाँ पे। समझ में आ रही बात भाई, इतना जो हिस्सा है वो तो इसी का है और ये तो पहले से ही था, ठीक है। चलो तो ये क्या बन गया, एक बार दो बार, दो बार अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर और दो और दो माइनस का चार अल्फा बीटा। चलो टू, हाँ जी, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का पी, और अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी है, क्यू। तो क्या आ गया answer, two P square minus four Q. तो देखो भाई सम ऑफ जीरोस है ना भाई, नए बहुपद के शून्यकों का योग क्या आया, two P square minus four Q. अब क्या निकालेंगे, नाउ अब निकालेंगे the product of zeros, product of zeros of new polynomial, new polynomial. तो हिंदी में क्या लिखेंगे, नए बहुपद, नए बहुपद सॉरी शून्य को का योग, का योग, ठीक है जी, चलो का योग, हाँ sorry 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 क्या लिख दिया, का गुणनफल, का गुणनफल, ठीक है। तो गुणनफल क्या होता है, दोनों का मल्टीपल, ठीक है जी, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, अल्फा प्लस बीटा का whole square, alpha minus beta का होल स्क्वायर। तो मैंने तो आपको बता ही रखा है भाई, इसको ऐसे ही रखो, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, और इसको ओपन कर दो तो क्या बन जाएगा, अल्फा का स्क्वायर प्लस बीटा का square minus two alpha beta, ठीक है। अब इसी को अंदर ही अंदर और ओपन कर दो, बस बीच में प्लस नहीं लगाना है आपको, मल्टीप्लाई तक रखना है। तो अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, ये तो इसको खुल के आया, ये पहले से ही है, ठीक है। याद रखना सम नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो ये आ गया अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, दो और दो चार अल्फा बीटा। अब इसको मल्टीप्लाई करना है, कहीं ये नहीं एक बार दो बार तो दो बार लिख दो। यहाँ पे मैंने दो बार क्यों लिखा इसे, क्योंकि ये दोनों आपस में ऐड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो मल्टीप्लाई छोटा करके करो। हाँ भाई, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का पी, ये भी कितना है माइनस का पी, ये कितना है क्यू। तो ठीक है जी, पी का स्क्वायर पी स्क्वायर, पी का square P square minus four Q, अंदर मल्टीप्लाई करोगे पी की पावर फोर और फोर पी स्क्वायर क्यू, ये आपका क्या आ गया, product of zeros. Now now the new polynomial is, now the new polynomial is, हाँ भाई नया पॉलिनोमियल, नया बहुपद, फॉर्मूला क्या होता है, x square S x plus P, याद आया? चलो एक्स स्क्वायर अपनी जगह माइनस एस, हाँ भाई एस का मतलब सम, सम का मतलब कितना हो गया, टू पी का square minus four Q x plus P, P कितना है, पी है पी की power four, four Q, four P का स्क्वायर क्यू, और यही आपका न्यू पॉलिनोमियल है। करो, यही आपका क्या है, न्यू पॉलिनोमियल है। बस इतना सा करना था बच्चों आपको, था कुछ बताओ? हम्म, इसी में जीरोस बदल बदल के आ जाते हैं तो आपको लगता है कि भाई ये क्या दे दिया। अब मान लो यही सेम चीज दिया हो और पॉलिनोमियल आपको ये दिया हो, two alpha plus beta and two beta plus alpha, ये जीरोस हो तो कैसे करोगे? बस सिंपल, पहले तो भाई आप sum of zero product of zeros निकाल लो, फिर अगर आता है the sum of, the sum of zeros of new polynomial, तो क्या करोगे? जिस तरह मैंने इसको और इसको आपस में ऐड किया यहाँ पर, इसी तरीके से इसको और इसको आपस में ऐड कर दो, ठीक है, तो आपके पास सम ऑफ जीरो आ जाएगा। फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में जिस तरह मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया उसी तरीके से इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास प्रोडक्ट ऑफ जीरोस आ जाएगा। फिर आप न्यू पॉलिनोमियल में पुट कर दो, बस यही काम तो करना है। और इसी टाइप के कम से कम तुमने छह सात क्वेश्चन मुझे भेज रखे हैं, जिसमें से चार, तीन से, चार से पांच मैं करवा चुका हूँ, ठीक है। तो बस ये सी चीजें करनी है, ठीक है। तो मैंने ये करवा दिया आपको इस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। तो भाई सारे सारे डाउट खत्म हो गए हैं, ठीक है। डिवाइड में भी जितने सारे डाउट थे वो सब मैंने करा दिए। एक कुछ बच्चे ना के और ए वाला भेज रहे हैं, के और ए वाला। तो अगर आप लोगों ने पॉलिनोमियल्स की लास्ट क्लास देखी है, अगर आप लोगों ने पॉलिनोमियल की लास्ट क्लास देखी है तो बच्चों मैंने उसमें वो के और ए वाला क्वेश्चन सबसे आखिरी में कराया है और कम से कम मैंने उसे 10-15 मिनट तक एक्सप्लेन किया है। आप ध्यान से देखना उस वीडियो को, ठीक है। पॉलिनोमियल का लास्ट पार्ट फिर से बता रहा हूं, पॉलिनोमियल का लास्ट पार्ट देखिए जिसमें मैंने के और ए वाला क्वेश्चन करवाया है, ठीक है, उसे अच्छे से देखिए। मैंने 10-15 मिनट लगाए हैं उस क्वेश्चन को समझाने में, बिल्कुल एक एक चीज एक एक चीज बारीकी से समझाया है। तो बच्चे बड़े आराम से देखो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर भी कोई देखो, समझाने के लिए तो मैं हूं यहाँ पे, किस लिए आता हूं मैं? आप लोगों के समझाने के लिए ही, ठीक है। देखो इतने सारे क्वेश्चन मैंने करवाने के बावजूद भी देख लीजिए, आपके लिए मैंने दोबारा करा दिए, ठीक है। लेकिन फिर भी बच्चों अगर कोई डाउट आता है तो मैं कवर करता चलूंगा, बेफिक्र रहो। अब देख लो मैंने एक ही चैप्टर के दो बार डाउट क्लास ले ली, ठीक है। आगे भी ऐसे मैं डाउट क्लास लेता रहूंगा, तो उसके लिए बेफिक्र रहो, ठीक है। बीच बीच में हो सकता है मैं अपनी मर्जी से कुछ अच्छे क्वेश्चन भी ढूंढ ढूंढ के जो लाऊंगा, मैं करवाता रहूंगा, तो बेफिक्र रहो। लॉकडाउन है, लॉकडाउन की वजह से देख लो हम मीट नहीं कर पा रहे हैं, हम लोग मिल नहीं पा रहे हैं, तो मुझे पता है थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, तो लेकिन यार क्या करें, कॉम्प्रोमाइज थोड़ा सा आपको भी करना पड़ेगा, मुझे भी करना पड़ेगा। हम ट्यूशन खोल नहीं सकते और आप ट्यूशन आ नहीं सकते, तो भाई इसी तरीके से इंटेलेक्चुअल होना पड़ेगा और हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। तो आप इसको उतारिए, जो डाउट रहेगा, वैसे अब डाउट का कोई सीमा, सीमा रही नहीं, जितने क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में आ सकते हैं मैंने सारे करा दिया आपको और यहाँ पे भी बता दिया, ठीक है। और इसके बाद अगर कोई नया क्वेश्चन आता है तो फिर वो मैं आपको कराऊंगा, ठीक। तो आप इसको उतार लीजिए। अब मंडे वेडनेसडे और उसमें मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे में कभी भी आपका टेस्ट हो सकता है, तो अपने टेस्ट को रेडी कीजिए और जैसे ही टेस्ट होगा उससे एक घंटे पहले आपके पास मैसेज आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो आज यहीं खत्म करते हैं।